Amitabh Bachchan हिंदी सिनेमा के सुपरस्टार हैं। उन्होंने बॉलीवुड में एक से बढ़कर एक फिल्में दी हैं और उन्होंने कई सारी फिल्मों में भी काम किया है। वहीं पर Amitabh Bachchan को चाहने वाले सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हैं। यही वजह है कि महानायक Amitabh Bachchan के साथ जब भी कुछ अच्छा होता है या फिर जब भी कुछ बुरा होता है, दोनों परिस्थितियों में उनके फैंस उनके साथ हमेशा दिल से खड़े रहते हैं। हाल ही में दोस्तों खबर ऐसी आ रही है कि Amitabh Bachchan को हैदराबाद में फिल्म के प्रोजेक्ट की एक शूटिंग के दौरान छोटी सी चोट लग गई है। हालांकि इससे पहले Amitabh Bachchan जी एक भयंकर हादसे का शिकार हो चुके हैं। करीबन 40 साल पहले Amitabh Bachchan बेंगलुरु में Coolie film की शूटिंग कर रहे थे। इसी दौरान वो भयंकर हादसे का शिकार हो गए थे। दोस्तों 26 जुलाई उन्नीस सौ बयासी की बात है जब बेंगलुरु में फिल्म कुली की शूटिंग चल रही थी और इसी दौरान एक एक्शन के सीन में पुनीत को अमिताभ के मुंह पर घूसा मारना था और Amitabh Bachchan जी को टेबल के ऊपर गिरना था। इस दौरान फिल्म के मेकर्स ने एक सुझाव दिया कि इस सीन को बॉडी के डबल शूट कर लेते हैं, लेकिन Amitabh Bachchan जी चाहते थे कि इस सीन को वो खुद शूट करें। लाइट्स कैमरा एक्शन हुआ और ये सीन शूट हो गया। दोस्तों सीन तो अच्छे से शूट हो गया और सभी लोगों ने तालियां बजाई, लेकिन कुछ देर के बाद Amitabh Bachchan जी के पेट में भयंकर सा दर्द होना शुरू हो चुका और Amitabh Bachchan जी को लगातार दर्द हो रहा था, लेकिन खून नहीं निकला। इस वजह से सभी ने इसे मामूली चोट समझकर इग्नोर कर दिया और उनके पेट पर मलहम लगाया। मलहम से भी उनको निजात नहीं मिली। तब Amitabh Bachchan जी अपने होटल चले गए और उन्होंने वहां पर डॉक्टर से बात करके पेन किलर खा लिया। अगले दिन भी जब दर्द में कोई कमी नहीं आई तब Amitabh Bachchan जी ने डॉक्टर को अपने होटल में बुलाया। उन्होंने बिग बी के सारे टेस्ट करवाए, लेकिन बीमारी पकड़ में नहीं आ रही थी। वहीं पर दोस्तों तीसरे दिन जब डॉक्टरों ने Amitabh Bachchan जी के शरीर का एक्सरे किया और ठीक से चेक किया तो भाई साहब उनके पेट में गैस जैसी छोटी सी चीज दिखाई दे रही थी जो टूटी हुई आंत से ही आ सकती थी। Amitabh Bachchan जी की हालत और भी ज्यादा बिगड़ने लगी। तब डॉक्टर ने कहा कि तुरंत ऑपरेशन करना पड़ेगा क्योंकि इन्फेक्शन Amitabh Bachchan जी के पूरे शरीर में फैल चुका था। वहीं पर Amitabh Bachchan जी को तेज बुखार भी आ गया था और फिर वो बार-बार उल्टी भी कर रहे थे। उनकी धड़कन भी एक मिनट में बहत्तर की जगह 180 की स्पीड से चलने लगी थी और वो कोमा में भी चले गए थे। दोस्तों डॉक्टरों ने Amitabh Bachchan जी का ऑपरेशन तो किया, लेकिन अगले दिन बिग बी को निमोनिया जैसा कुछ हो गया था। Amitabh Bachchan जी की हालत लगातार बिगड़ती हुई चली जा रही थी, जिसके बाद डॉक्टरों ने उनको मुंबई में रेफर कर दिया।
मुंबई के ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में आठ घंटे ऑपरेशन चला। इस दौरान देश भर के फैंस ने हाथ जोड़कर अपने Amitabh Bachchan जी के लिए दिल से दुआएं करी और दिल से मन्नतें मांगी कि हमारे Amitabh Bachchan सर जल्दी से ठीक होकर आ जाएं। वहीं पर दोस्तों डॉक्टरों की मेहनत और फैंस की दुआओं की वजह से Amitabh Bachchan जी ठीक हुए और आखिरकार वो अपने घर वापिस आ गए और धीरे धीरे उन्होंने अपनी बॉडी से रिकवरी करना शुरू कर दिया और धीरे धीरे से उन्होंने फिल्मों में कमबैक कर लिया। तो दोस्तों यह थी Amitabh Bachchan जी की कुली फिल्म की छोटी सी कहानी। हालांकि दोस्तों आपको ये कहानी पहले से ही पता होगी। वैसे दोस्तों Amitabh Bachchan जी की आपने कितनी फिल्में देखी हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर आप Amitabh Bachchan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को दिल से लाइक कीजिएगा। साथ ही साथ आप लोग चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपके ही डिमांड पर वीडियो बनाई जाती हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम and thanks for watching this video.